Hello dosto, Zamir tiles and stone work में आप सबका फिर से एक बार स्वागत है। आज हम granite की शीट बिठाएंगे फ्लोर में, उसे हम एक इंच का डाउन देंगे। तो हमने चारों तरफ ठिए लेके जिस तरह हम टाइल्स का प्लास्टर करते हैं फ्लोर में मोटर का, उस तरह से हम फ्लोर का प्लास्टर कर लेंगे। और हमने शीट को काट के रखा है, साफ़ करके, कटिंग करके। उसमें जो कॉलम वगैरह का जो गाला आने वाला है, हमने पत्थर में कॉलम का गाला काट के रखा है और एक पत्थर के हिसाब से हम प्लास्टर करेंगे और फ्लोर में लग, फ्लोर पे लगा देंगे। इस तरह से पत्थर को पहले साफ़ कर ले। और सीमेंट जो है वो ड्राई सीमेंट हमने ग्रे का, ग्रे सीमेंट जो है अंबुजा या अल्ट्राटेक जो भी है वो हमने फ्लोर के ऊपर प्लास्टर पे लगा दिया है बेस बना के। और इस तरह से पत्थर को हम उस पर रख देंगे आराम से। अकेले कभी granite का काम ना करें, दो बंदे तीन बंदे आप हमेशा अपने साथ रखें granite के काम के लिए। काफ़ी भारी शीट होती है ये और टूट भी सकती है, इसलिए बहुत आराम से इसे लगाना चाहिए। ये सवा तीन फीट बाय दस फीट की शीट है पूरी तरह से, क्योंकि राइट और लेफ्ट में कुछ भी जगह नहीं है, फिक्स है एकदम। इस तरह से हम लगा लेंगे और ठोक के उसे सेट कर लेंगे। और इसका स्पीड लेवल या आपके पास में वाटर लेवल होगा तो आप उसे चेक कर सकते हैं कि हमने जो शीट बिठाई है वो बराबर है या नहीं, लेवल के हिसाब से। लेवल के पॉइंट ले ले लिए पहले आपने और उसे चेक करते रहे। स्पीड लेवल से या वाटर लेवल से आप चेक कर लिए, आड़ा और खड़ा दोनों तरफ से चेक करके स्पीड लेवल हो या आपके पास में जो भी लेवल है उसे चेक कर ले। उसके बाद ही हम दूस-, दूसरे पत्थर का प्लास्टर करेंगे मोटर से, सीमेंट रेती से। दस घमेले रेती, एक घमेला सीमेंट हम डालते हैं जो टाइल्स और, अ, टाइल्स लगाने के लिए या फिर अपना granite या कोई भी स्टोन का पत्थर लगाने के लिए फ्लोर में इसी का, इसी हिसाब से माल डाला जाता है मसाला। और इसे भी हम ड्राई जो, अ, सीमेंट है अंबुजा और या अल्ट्राटेक, इस तरह से हम फ्लोर के नीचे डाल लेंगे। इस तरह से आप देख रहे हैं। और पत्थर की जो बैक साइड से सफाई कर लेंगे ताकि जो कटिंग का जो डस्ट है वो पत्थर पे ना हो। इस तरह से हम सीमेंट सेट कर लेंगे और इसे हम दोबारा नहीं उठाएंगे। हमने पूरा लेवल वगैरह चेक करके इस पर हमने प्लास्टर किया है। अब इसे हम बिछा देंगे इस तरह से, आराम से बिछाएं। कैंची आप जिस तरह से चलाते हैं या चलती है उस, वो, उसी टाइप से हम पत्थर को रखेंगे ताकि एक मेक का जॉइंट करते हुए पत्थर बैठे। इस तरह से काफ़ी भारी पत्थर होता है ये, सवा तीन बाय दस फीट का। इस तरह से, क्योंकि हमारे साइड में जो राइट और लेफ्ट में भी जगह कुछ भी नहीं है, हम उसे थोड़ा थोड़ा धीरे धीरे एडजस्ट करके बिठाएंगे ताकि जॉइंट में रेती ना आए।
हम्म, ये हमने पत्थर के ऊपर रख दिया है। और फिर हम इसमें जो है जॉइंट जो उसकी जो कटिंग करेंगे जॉइंट मिलाने के लिए हमने ज़ीरो चिपिंग ब्लेड यूज़ कर रहे हैं। तो इससे क्या होता है, जॉइंट काफ़ी बारीक आता है और फिनिशिंग भी अच्छी होती है। इस तरह से हम जॉइंट मिला लेंगे कटिंग करके। और दोस्तों एक बात और ध्यान रखें, जो भी मशीन चलाते हैं आप, मशीन पे आप डोरी ज़रूर बांध लें, पट्टी बांध लें, ताकि granite पे स्टोन पे स्क्रैचेस ना आए। दोस्तों मेरे चैनल को subscribe करें, video को like करें और दोस्तों में भी शेयर करें। अब हमारा ये जॉइंट मिल चुका है और इसे हम जो ओटा होता है, जो पत्थर ऊपर नीचे होता है, उसे हम अच्छे से बारीकी से मिला लेंगे। और जो जॉइंट हम इसमें जो भरेंगे तो वो ब्लैक कलर मिला के सीमेंट से इसे जॉइंट फिल कर देंगे अच्छे से। और लेवल वगैरह जो है हम ठोक के मिला लेंगे ताकि पत्थर आवाज़ ना करे। इस तरह से हमारे पत्थर लग चुके हैं और जॉइंट भी भर चुके हैं और सफाई हम इसे कर लेंगे इस तरह से। जॉइंट इस तरह से जो है आप देख रहे हैं, बारीक जॉइंट आया है एकदम। इसकी सफाई करके हम छोड़ देंगे। दोस्तों मेरे चैनल को subscribe करने के बाद में जल्दी से बेल आइकन आप हिट कर लें ताकि आने वाली जो video है उसकी नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले पहुंचे। जॉइंट हमेशा आप जो कलर का स्टोन रहे वही कलर बना के आप सीमेंट मिला के जॉइंट भर दें और बाद में उसे क्लीन कर लें, जिस तरह आप देख रहे हैं। और इसमें जो है हम ये जीने का पोर्च है नीचे का, ग्राउंड फ्लोर का, इस पर हम फ्लावर डिज़ाइन बनाएंगे। तो फ्लावर डिज़ाइन का जो video है वो आप मेरे प्लेलिस्ट में चैनल के देख सकते हैं। फुल डिटेल video है फ्लावर के कि किस तरह हम इसमें कटिंग करते हैं और किस तरह से उसका मेज़रमेंट लेते हैं और फिटिंग करते हैं। आपको मेरे प्लेलिस्ट में चैनल के उस video मिल जाएगा, आप वहां से देख सकते हैं और दोस्तों को भी शेयर कर सकते हैं। तो दोस्तों मेरा काम आपको कैसा लगा मुझे कमेंट्स करें, दोस्तों में भी शेयर करें। मैं ये सब video जो है अपने लिए और अपने जैसे मिस्त्री भाइयों के लिए बनाता हूँ ताकि उनके काम में कोई जो डाउट है हो वो क्लियर हो सके, क्योंकि video यूट्यूब से आप काफ़ी कुछ सीख सकते हैं और सिखा सकते हैं। और दोस्तों मिलते हैं अब अगली video में, जब तक के लिए जय हिंद दोस्तों।